बोलिये बांके बिहारी लाल की बोलिये गोवर्धन गिरी राज्जी महराज की भक्त जनों गिरी राज्जी महराज भारत वर्ष के उत्तर प्रदेश राज्जी में मतुरा जिले में स्थित हैं यहाँ भक्त जन आते हैं और भगवान श्री कृष्ण के प्यारे गिरी राज्जी की परिकम्मा लगाकर उनकी और गोविंध हरी के क्रिपा को प्राप्त करते हैं भक्तों गोवर्धन गिरी राज जी इतने महान कैसे बने कैसे कृष्ण कनहिया लाल जी के राज़ दुलारे बने और कैसे इनका संभन्ध देवराज इंद्र के मान भटाने से है आईए वेद पुराणों में वड़ित ये पावन गाथा आज मैं आपको संगीत मैरूप में एक बार फिर मेरे साथ बोलिये बोलिये बांके बिहारी लाल की शुरी गोवर्धन गिरी राज जी महाराज की जे जे गोवर्धन गिरी राज की आओ सुनाओ भगतों गिरी राज की कहानी आओ सुनाओ भगतों गिरी राज की कहानी है कृष्ण की ये लीला वेदों ने है बखानी आओ सुनाओ भगतों गिरी राज की कहानी कथा इस प्रकार से है भगतों आशाल का महीना था भगवान श्री कृष्ण की अन्य गोव ग्वालों के साथ वन में गईया चरा रहे थे कि तभी कुछ गईया गोवर्धन परवत की तलहटी की ओर चली गई भगवान कृष्ण और ग्वाले जब गईया माता को लेने बहां गए तो क्या देखते हैं कि कुछ गोपि काएं तरह तरह के पकवान बनाकर रंग बिरंगे वस्त्र पहन कर देवराज इंद्र की स्तुति गा रही है नाच रही है भगवान कृष्ण के पूछने पर वो उन्हें बताती है कि यदि इंद्र देवता प्रसन होंगे तभी तो इस माह में अच्छी वर्षा होगी और तभी धनधान होगेगा और हरियाली चाएगी जिससे हमारी गउमाता चारा प्राप्त करेगी कानहा अचंबे में घर की ओर आते हैं और घर आकर मा यशोदा को देखते हैं तो क्या पाते हैं आईए सुनते हैं माता भी इंद्र पूजे पकवान थी बनाती है महान इंद्र देवा कानहा को थी बताती है महान इंद्र देवा कानहा को थी बताती माता के सुनके वानी ओई क्रिष्न को हैरानी आओ सुनाओं भगतों दिर राज की कहानी मैया के समझाने पर क्रिष्न कनहिया मा यचोदा से कहते हैं कि मा सारी स्रिष्टी में वर्षा करवाना तो इंद्र देवता का कारे ही है फिर भला इनकी पूजन अर्चन क्यों करनी पड़ती है मैया ने बात सुनी अनसुनी कर दी तब काना ने यही बात गोप गोपिकाओं को जाकर बताई और समझाया कि यदि पूजन करना है तो गोवर्धन परवत का पूजन करना चाहिए यही परवत तो मेगो को हमारे गोकुल के उपर रोपता है ताकि वर्षा होती है इसी से हमारे गोवर्धन परवत पर हर्याली चाती है जिसे गईया माता चारा समझ कर खाती है और धेर सारा दुग्द देती है इसलिए मेरी बात मानो और इंद्र का पूजन अर्चन बंद कर गोवर्धन परवत की पूजा अर्चना आरंब करो भगवान कृष्ण की बात गोब गोप्यकाओं की समझ में आ गई उन्होंने इंद्र की पूजा बंद कर दी और गोवर्धन परवत की पूजा आरम कर दी इधर हर आशाल के महिने देवर्षी नारद इंद्र की पूजा देखने गोकुल में आते थे इस वर्ष भी जब वो गोकुल में आए तो क्या देखते हैं आईए सुनते हैं गोपी ओ ग्वाल मिलके गिरी राज को है पूजे और इंद्र को जरा भी कोई ग्वाल भी न पूजे अभी इंद्र को मैं जाके सारे कहूं कहानी आओ सुनाओं हगतों गिरी राज की कहानी देवर्षी नारत यह सब देखतर इंद्र के दरबार में आए और सारी बात इंद्र को सुनाई इंद्र ने जब यह सुना कि समस्त गोकुल वासिओं ने उसका पूजन अर्चन बंद कर दिया है बहुत प्रोधित हो गया और मेगो को आदेश दिया कि जाओ और गोकुल के ऊपर इतनी वर्षा करो कि सारा गोकुल डूब जाए ध्यान रखना कोई बचने न पाए मेग बेचारे सक्ते जानते थे कि भगवान श्री कृष्ण तो साक्षा श्री हरी का अवतार है पर क्या करते अपने देवराज इंद्र की आग्या कैसे ना मांते सो गोकुल के ऊपर गए और बारिश बरसाने लगे पहले तो सब ने सोचा आशार का महिना है रिम जिम बारिश हो रही है परन्तु जब तीन दिन तक लगातार बारिश हो गई सारा गाउं डूबने लगा तब सारे गोब गोपिकाएं श्री कृष्ण के पास में आए और शिकायत के स्वर में उनसे ये कहने लगे बाते तुम्हारी सुनके नहिंद्र को था पूजा अब क्रोध हम सभी को गोपाल सहना होगा अब क्रोध हम सभी को गोपाल सहना होगा कलती हुई है हमसे बाते तुम्हारी मानी आओ सुनाओ हगतों गिरिराज की कहानी साथ दिनों तक लगा तार वर्षा होती रही वक्तों सारा गोकुल लगवग लगवग डूबने लगा था गोधन अनधन की बरबादी हो रही थी सभी लोग कनहिया के पार जाकर हाहा कार कर रहे थी तब कनहिया ने सभी को अपना गोधन लेकर गोवर्धन परवत की तलहटी में आने को कहा जब सारा गोकुल अनधन लेकर गोधन लेकर गोवर्धन परवत की तलहटी में आया तब भगवान कृष्ण ने अपनी लीला दिखानी प्रारंद की एक हाथ से बांसुरी बजा रहे है, सब हैरान है कि कनहिया ये क्या कर रहे है, कि तभी दूजा हाथ परवत के आधार के नीचे गुसाया, और हाथ की छोटी उंगली पर गिरिराज महराज को उठा लिया सब भगवान कृष्ण की लीला देखकर हैरान है, सभी को भगवान ने आदेश दिया कि सब परवत के नीचे आजाएं और बारिश से अपना बचाब करें, सारा गोपुल अनधन गोधन लेकर परवत के नीचे आगया और बारिश से बच गया, इंद्र को जब ये ग्यात तो दिवर्शी नारत के सहित वहाँ पर साक्षाथ आ गया, तब क्या देखता है कि एक हाथ से तो काना बासूरी बजा रहे हैं, और दूजे हाथ में इतना विशाल गोवर्दन गिरी मात्र एक नाखुन की नोप पर उठा रखा है इंद्र राज कुछ समझ पाता के तभी श्री हरी ने उसे अपना विराट रूप दिखा दिया, विराट रूप देखकर इंद्र थर थर कापने लगा, और भगवान श्री कृष्ण के चर्णों में नत्मस तक हो गया एक हात मुरली साजे, दूजे गिरी उठाए और रूप अपना विष्णू, दिये इंद्र को दिखाए चर्णों में आके उसने, गलती की माफी मांगी आओ सुनाओं हगतों, दिरी राज की कहानी बिंद्र ने मेगों को ततकाल आदेश दिया के बारिश बंद कर दे, और काना की शरण में आकर हाहा कार करने लगा पृष्ण कलहिया ने उसे समझाया कि हे इंद्र पूरी स्रिष्टी में बारिश करवाना ये तेरा कारे है फिर तु अपनी पूजा क्यों करवाता है इस पर विंद्र ने कहा भगवन आज के बाद मैं पूरी स्रिष्टी में आवशक्ता नुसार बारिश करवाऊंगा परन्तु कृपा कर मुझ पर क्रोध न करें भगवान कृष्ण ने कहा ए इंद्र मैं तुम पर क्रोधित नहीं हूँ परन्तु तुम्हारे नेत्र खोलना भी आवशक्ता इंद्र क्षमा मांकर देवर्शी नारत के साथ स्वर्ग लोग लोट गया और इधर सभी गोब ग्वाले काना और गिरिराज जी महाराज की जयजय कार करने लगे तबीसे बक्तों गिरिराज जी महाराज भगवान श्री कृष्ण के लाडले माने जाते हैं बड़ भागी माने जाते हैं जिने भगवान कृष्ण ने अपनी उंगली पर धारन किया था तो ऐसे ग्रिराज जी महराज की परिक्रमा लगा कर उनका और श्री कृष्ण का आशिरवात प्राप्त करते हैं एक बार फिर मेरे साथ बोलिए बले कृष्ण करहिया लाल के बोलिए गोवर्धन ग्रिराज जी महराज की बड़ भागी गिरी राजा श्री कृष्ण ने उठाया माटी से सबने भगतों चंदन तिलक लगाया माटी से सबने भगतों चंदन तिलक लगाया गिरी राज जी की महिमा सबने है भगतों मानी गिरी राज जी की महिमा सबने है भगतों मानी गिरी राज जी की महिमा सबने है भगतों मानी